नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel teacher education पर। तो आज के इस क्लास में जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम लोग पढ़ेंगे महाजनपद काल। पिछली क्लास में जैसा कि हमने पढ़ा था पूर्व वैदिक काल की जो राजनैतिक दशा थी उसको हमने पढ़ा था और जो धार्मिक स्थिति थी उसको पढ़ा था। उसके बाद हमने उत्तर वैदिक काल को विस्तार से पढ़ा था, समझा था। जो भी स्टूडेंट उस क्लास को, पिछली क्लास को नहीं देखे या नहीं पढ़े हैं तो वह इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर उस क्लास को ज़रूर देख ले, पढ़ ले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस क्लास में हम लोग महाजनपद पढ़ेंगे, तो आप लोग ध्यान से इस चीज़ों को सुनेंगे और समझेंगे कि आज की इस क्लास में जो महाजनपद है वो काफ़ी बड़ा जो आपका क्लास होगा, लेकिन हम उसको शॉर्ट में बताएंगे जो महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके एग्जाम में ज़्यादा डीपली प्रश्न नहीं आता है। तो ये ध्यान में रखते हुए चीज़ों को जो इम्पोर्टेंट है आपके जानकारी के लिए महत्वपूर्ण है और जो चीज़ें आप समझ सकते हैं कि महाजनपद यदि पढ़े हैं तो इन चीज़ों को हमें जानना ज़रूरी है। वो चीज़ें हम महत्वपूर्ण पॉइंट को पढ़ते और समझते चलेंगे, तो चीज़ों को आप ध्यान से पढ़ें और क्लास को अंत तक ज़रूर देखें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आते आते इन जनपदों का अत्यधिक विस्तार हो गया, हो चुका था। विस्तार के प्रवृत्ति के कारण जनपदों में परस्पर संघर्ष हुआ। इस संघर्ष में पराजित जनपद विजित राज्यों में विलीन हो गए। इन विजित जनपदों की राज्य सीमा शक्ति, सीमा और शक्ति में वृद्धि हो जाने के कारण इन जनपदों को महाजनपद के नाम से पुकारे जाने लगा। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे कि जब छठी शताब्दी ईसा पूर्व जब का समय आया तो इन जो जनपदे थे उसमें अत्यधिक विस्तार होने लगा। जब विस्तार होने लगा तो उनमें आपस में सभी जो जनपद थे उन सभी जनपदों में आपस में परस्पर संघर्ष हुआ। उस संघर्ष में कुछ पराजित हुए, कुछ विजयी विजय भी हुए। जो विजित जनपद थे यानी जो विजय हुआ, जिनकी जीत हुई, उन जनपदों की सीमा शक्ति में वृद्धि हो गई, तो उन्हीं जनपदों को एक साथ मिला के जो है महाजनपद का नाम दिया गया, ठीक है। तो आज की इस क्लास में हम लोग भारत के सोलह महाजनपद को पढ़ेंगे, मगध साम्राज्य पढ़ेंगे, सिकंदर का आक्रमण एवं भारत में उसका प्रभाव पढ़ेंगे। बहुत शॉर्ट में हम लोग चीज़ों को समझेंगे, पढ़ेंगे, आप लोग ध्यान से रखिए, चीज़ों को समझिए। सोलह महाजनपद, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सोलह महाजनपद, यानी सबसे पहले सोलह महाजनपद को जानेंगे, उसके बाद सोलह महाजनपद को हम लोग क्रम से पढ़ेंगे कि कौन कौन से वो महाजनपद। बौद्ध एवं जैन साहित्य में हमें यह ज्ञात होता है कि तत्कालीन भारत में अनेक राज्यों में विभक्त था। जैसा कि आप लोग ध्यान रखेंगे, बौद्ध और जैन जो साहित्य था उसमें उसी जो बौद्ध जैन साहित्य था उसी साहित्य के स्रोत से हमें ये चीज़ें ज्ञात होती है, ये पता चलता है कि जो तत्कालीन भारत में अनेक राज्यों में विभक्त था, यानी भारत का जो राज्य था वो अनेक राज्यों में विभक्त था।
ये राज्य अपने अस्तित्व के लिए परस्पर लड़ाई करते थे, यानी अपने अस्तित्व को बचाने के लिए वे लड़ाई किया करते थे। इन राज्यों में राजतांत्रिक और गणतांत्रिक दोनों ही प्रकार के शासन पद्धति अस्तित्व में थी। यानी ध्यान रखेंगे, राजा का जो तंत्र था, राजा का शासन था, गणतंत्र यानी जो प्रजा यानी जनता का जो शासन था, दोनों पद्धति जो है यह यह अस्तित्व में थी। कब? बौद्ध और जैन साहित्य में जब मिलता है कि सोलह महाजनपद की लड़ाई जब आपस में अस्तित्व की लड़ाई चल रही थी राज्यों के, ठीक है। इनमें सोलह राज्य प्रमुख थे। राज्यों की संख्या सोलह होने के कारण ही इन्हें सोलह महाजनपद कहा जाने लगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि महाजनपद किसे कहा जाने लगा तो वो भी ध्यान रखेंगे, और सोलह महाजनपद किसे कहते हैं तो वो भी ध्यान रखेंगे आप लोग, जैसा कि हमने आप लोगों को बताया, ठीक है। आगे हम लोग देखेंगे कि सोलह महाजनपद के विषय में बौद्ध जैन साहित्य तथा पाणिनि के अष्टाध्यायी से ये जानकारी प्राप्त होती है। आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो सोलह महाजनपद का उल्लेख मिलता है इन विषयों का, वह हमें इसका जो साक्ष्य मिलता है, स्रोत मिलता है बौद्ध और जैन साहित्य के अलावा पाणिनि ने जो अष्टाध्यायी लिखा था, इन्हीं से जो है हमें सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता था। वो सोलह महाजनपद कौन कौन से, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर, पहला यहाँ दिया हुआ है, आप लोग देख रहे हैं, अंग, मगध, काशी, कौशल, वज्जी, चेदी या चेटी, वत्स, कुरु, पंचाल, दसवां अस्मक, ग्यारह दिया है मत्स्य या मत्स्य, सूरसेन, मल्ल, गांधार, कंबोज और अवंती। इन सभी सोलह महाजनपदों के जो प्रमुख राजधानी है, किस नदी के किनारे स्थित है, इन पे हम बस ध्यान से चीज़ों को समझेंगे क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आप लोगों की इसका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप चीज़ों को विस्तार से समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। अंग अंग ध्यान रखेंगे कि अंग महाजनपद जो है उसकी जो राजधानी है वो गंगा संगम के स्थित, यानी गंगा नदी जो है उसके संगम पर स्थित चंपा थी। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो अंग की राजधानी है पूछा जाए तो अंग की राजधानी कौन सी है, चंपा थी। यह बिहार के भागलपुर यानी आधुनिक जो बिहार है उसके भागलपुर और मुंगेर जिले तक यह फैला हुआ है। इसका जो क्षेत्र विस्तार है ये यहाँ तक है, ठीक है। इन चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे। बाकी इससे संबंधित जो और इतिहास है उसके बारे में जब आपको पीडीएफ मिलेगा तो आप चीज़ों को जानकारी के लिए पढ़ सकते हैं, लेकिन क्लास में हम जो इम्पोर्टेंट है उसी चीज़ों पर समझेंगे और जो है बात करेंगे। मगध यानी मगध जो महाजनपद है वह बिहार राज्य के गया और पटना जिले में तक फैला हुआ है। ये ध्यान रखेंगे, जो आज का मगध है यानी उस समय का जो मगध मगध था वह आज के बिहार के गया और पटना जिले तक फैला हुआ है। जो मगध मगध की राजधानी, इसे ध्यान रखेंगे गिरिव्रज। क्या है? गिरिव्रज। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे। उसी गिरिव्रज का नाम बिंबिसार जो था, बिंबिसार जो राजा था, शासक था, उन्होंने बदल के राजगिरी कर दिया। क्या? आज का जो राजगिरी कर दिया है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे हम लोग देखेंगे अगला काशी, यानी काशी जिसे काशी महा जनपद सर्वाधिक प्राचीन था। ये ध्यान रखेंगे, काफी महत्वपूर्ण है। काशी जो आज का वाराणसी है, इसकी राजधानी क्या है? वाराणसी। जो आज हम लोग वाराणसी कहते हैं, बनारस कहते हैं, वह महाजनपद में जब यह इसका उल्लेख आता है तो किस नाम से आता है? काशी के नाम से आता है। जो काशी यानी वाराणसी जो जिसकी राजधानी माना जाता है वह वरुणा और असी नदियों के बीच में माना जाता है। वरुणा और असी नदी के बीच यह वाराणसी स्थित है, इसीलिए काशी का नाम वाराणसी पड़ा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काशी के बारे में आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला हम लोग देखेंगे कौशल। कौशल जो है, जैसा कि कौशल उत्तर प्रदेश के मध्य में उत्तर की ओर स्थित है। जो कौशल की राजधानी उसे आप लोग देख लेंगे, जो कौशल की राजधानी हो क्या है? श्रावस्ती, ये ध्यान रखेंगे। यानी इसके दो, इसके प्रसिद्ध दो नगर कौन कौन से? अयोध्या और साकेत। किसके? कौशल के। जो कौशल जनपद का उल्लेख आता है महाजनपद का, उसकी राजधानी श्रावस्ती है। इसके बीच जो दो नगर आते हैं अयोध्या और साकेत। ठीक है, अगला हम लोग देखेंगे वज्जी। वज्जी महाजनपद आधुनिक बिहार के उत्तरी भाग तक फैला है, यानी आधुनिक बिहार का उत्तरी भाग कौन कौन सा है इसे देखेंगे। यानी इस संघ की राजधानी जो है किसकी? वज्जी की जो राजधानी है वह वैशाली माना जाता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। जितनी भी राजधानी जो महाजनपद के बताया जा रहा है, सोलह महाजनपद के, उसे तो आप जरूर याद रखेंगे, क्योंकि आपके सेमेस्टर परीक्षा के साथ साथ आगे जब भी आप टेट सीटेट या कोई भी जो है टीचर के लिए आप कोई भी परीक्षा देंगे, उसमें महाजनपद के बारे में और महाजनपद की राजधानी के बारे में तो जरूर ही पूछा जाता है, इसे ध्यान रखें। चेटी, जिसे चेदी के नाम से भी जानते हैं, तो चेदी आज का आधुनिक जो बुंदेलखंड है, बुंदेलखंड में स्थित है, उसे चेदी या चेटी के नाम से जानते थे। इसकी जो राजधानी है सुक्तिमती या जो है आप लोग ध्यान रखेंगे सुत्तीवती, ये इसकी राजधानी माना जाता है। ये केन नदी की स्थित जो है तट पे स्थित है। कौन? तो चेदी या चेटी। अगला वत्स देखेंगे। वत्स जो है काशी महाजनपद के दक्षिण या पश्चिम एवं चेदी के उत्तर पूर्व में वत्स जनपद पर स्थित है। यानी इसकी राजधानी क्या है? कौशाम्बी इसकी राजधानी थी। किसकी? वत्स की जो राजधानी थी वह कौशाम्बी थी। कुरु, कुरु को हम देख लेते हैं। कुरु जनपद वर्तमान दिल्ली और मेरठ के समीप स्थित है। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे, अभी जो हम बात कर रहे हैं कुरु, ये कुरु उस समय का जब सोलह महाजनपद था जिसका उल्लेख बौद्ध और जैन साहित्य में मिलता है, तो उसके साथ साथ पाणिनि के अष्टाध्यायी में इसका उल्लेख मिलता है जनपदों का। वह आज के वर्तमान जो आ, है वह स्थान है, जनपद है, दिल्ली और मेरठ के समीप जो है कुरु का जो है क्षेत्र मिलता है, जिसकी राजधानी किसकी? कुरु की जो राजधानी मानी जाती है वह इंद्रप्रस्थ मानी जाती है। अगला पंचाल हम लोग देखेंगे। पंचाल आधुनिक रुहेलखंड तथा गंगा यमुना के दोआब में स्थित है। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। इसकी जो राजधानी अहिच अहिच्छत्र, क्या है? अहिच्छत्र। अस्मक, अस्मक की राजधानी से अस्सक भी कहते हैं। यह अस्मक जो है जनपद दक्षिण भारत में गोदावरी के तट पर स्थित है, जो इसकी राजधानी है पौंदन्य। क्या है? पौदन्य, जिसे आधुनिक पोतन थी। ठीक है, अगला हम लोग देख लेंगे ग्यारहवां मत्स्य, जिसे कहते हैं या मत्स्य कहते हैं। मत्स्य जयपुर, अलवर या भरतपुर के कुछ भाग में स्थित था। कौन? मत्स्य जो है। इसकी राजधानी क्या मानी जाती है? इसकी राजधानी विराट नगरी मानी जाती है। सूरसेन को देख लेंगे। सूरसेन जो है दक्षिण में सूरसेन जनपद स्थित है, मत्स्य के जस्ट दक्षिण में, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसे ध्यान रखेंगे। इसकी जो राजधानी मानी जाती है सूरसेन की मथुरा है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखेंगे। मथुरा अपने ज्ञान, बुद्धि, वैभव से सर्वत्र विख्यात थी, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखेंगे। मथुरा यानी इसे ध्यान रखेंगे। अगला तेरहवां देखेंगे मल्ल। मल्ल जो वज्जियों के संघ के उत्तर में दो भाग स्थित है, मतलब विभाजित मल्ल की एक पहाड़ी था, जो इसकी एक भाग की राजधानी जो है वह कुशीनगर है तथा दूसरे भाग की राजधानी जो है पावापुरी थी, तो इसे ध्यान रखेंगे। आगे हम लोग देख लेंगे गांधार। गांधार जो है आ, जो गांधार है राज्य आधुनिक अफगानिस्तान का दक्षिण का पूर्वी भाग है। कौन? गांधार। यानी इसकी गांधार की राजधानी क्या है, तो इसे ध्यान रखेंगे। गांधार की राजधानी क्या है? तक्षशिला, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। आगे हम लोग देखेंगे कंबोज। कंबोज के जो है यह गांधार का पड़ोसी राज्य था, यानी इसकी राजधानी जो है राजपुर है। किसकी? कंबोज की। आगे हम लोग देख सकते हैं अवंती। अवंती को दो भागों में, ये भी दो भाग में है, उत्तरी अवंती और दक्षिणी अवंती। इसका यह राज्य जो है मालवा में स्थित है, यानी जो उत्तरी अवंती की राजधानी है वह उज्जैनी मानी जाती है और जो दक्षिणी अवंती की राजधानी है वह महिष्मती मानी जाती है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण, इसे ध्यान रखेंगे। बुद्ध के समय अवंती एक शक्तिशाली राज्य था, इसे ध्यान रखेंगे कि अवंती के बारे में उल्लेख आता है तो पूछा जाता है कि अवंती के दो भागों में विभाजित किया गया, तो उत्तरी अवंती की राजधानी क्या है, तो उज्जैनी है, और दक्षिणी अवंती की जो राजधानी है वह महिष्मती है, तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला हम लोग पढ़ेंगे यहाँ, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, मगध का साम्राज्य। मगध का साम्राज्य क्या है, उसके बाद हम लोग सिकंदर का भारत में आक्रमण के बारे में पढ़ेंगे। सिकंदर कौन था, उसने भारत पर आक्रमण क्यों किया, किस किस राज्यों से उसका आक्रमण हुआ था। यानी पहले मगध को समझ लेते हैं। मगध यानी मगध साम्राज्य के नेतृत्व में जब उत्तरी पूर्वी भारत में राजनीति एकता स्थापित करने के प्रयास किए जा रहे थे, यानी आप ध्यान रखेंगे कि जब मगध साम्राज्य था तो उसके नेतृत्व में जो उत्तर भारत का यानी उत्तर पूर्व भारत का जो क्षेत्र था उसमें एक राजनीतिक विशाल राजनीतिक एकता स्थापित करने के प्रयास किए जा रहे थे। तो उस समय जो उत्तर और पश्चिम, आप ध्यान रखेंगे उस समय उत्तर और पश्चिम में जो छोटे-छोटे प्रदेश थे, तो प्रदेश के छोटे-छोटे जो राज्य थे वह छोटे-छोटे राज्य, छोटे बड़े राज्यों में क्या थे, विभक्त थे। इन राज्यों में आपसी संघर्ष होने के से भारतीय सीमाएं असुरक्षित थी। इस प्रदेश की महत्ता आर्थिक एवं व्यापारिक दृष्टि से सर्वविदित थी। ऐसी परिस्थिति में किसी भी साम्राज्यवादी शक्तिशाली शक्ति इस ओर आकृष्ट होना स्वाभाविक है। यानी आप ध्यान रखेंगे कि जब मगध साम्राज्य के नेतृत्व में उत्तर और पूरब भारत के जो स्थिति थी, कौन सी राजनैतिक स्थिति थी, तो उस टाइम राजनैतिक एकता को स्थापित करने के कर मतलब करने का प्रयास किया जा रहा था। तो उस टाइम प्रदेश के जो छोटे बड़े राज्य थे वह कई भागों में विभक्त थे, छोटे बड़े राज्यों में। तो उस टाइम वहाँ जो है मगध में आपसी संघर्ष चल रहा था, उसके बारे में जो है यहाँ उल्लिखित मिलता है। आगे हम लोग पढ़ पढ़ेंगे कि सिकंदर का भारत में आक्रमण, यानी सिकंदर कौन था और भारत में आक्रमण मतलब भारत पर आक्रमण क्यों किया, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। यानी सिकंदर जो था वह मकदूनिया के राजा फिलिप का पुत्र था। यानी ध्यान रखेंगे सिकंदर किसका पुत्र था? फिलिप का पुत्र था। कहाँ का राजा था? तब मकदूनिया का था। यानी बचपन से यह बहुत बड़ा महत्वाकांक्षी राजा था। इसका इनका जो सपना था सिकंदर का, वह विश्व विजय करना इनका सपना था। किसका? सिकंदर का। यानी राजा फिलिप का वध किया किसने? उसके पिता राजा फिलिप का वध करके सिकंदर को 20 वर्ष का था। तब सिकंदर का कितने वर्ष का था? 20 वर्ष का था। वह अपने पिता के मृत्यु के बाद सिकंदर मकदूनिया के सिंहासन पर बैठ गया, यानी आसीन हो गया। सिंहासन पर बैठते ही वह अपनी विजय का स्वप्न साकार करने की चेष्टा प्रारंभ कर दिया। इसे ध्यान रखेंगे। आगे हम लोग देखेंगे कि जैसे ही यहाँ पर पढ़ेंगे हम लोग सिकंदर के बारे में देख लिए, तो यहाँ पर हम लोग जैसे पढ़ेंगे कि भारत के अभियान में सिकंदर को निम्नलिखित शक्तियों का संघर्ष करना पड़ा। कौन कौन सी वो शक्तियाँ थी? जैसे यहाँ देखेंगे अश्वक जाति से युद्ध करना पड़ा, नीसा पर आक्रमण करना पड़ा, मत्सक पर आक्रमण, आम्भी, अभिसार, इन सभी से आक्रमण करके तब सिकंदर जो है इन शक्तियों के सामना करके वह विजय हुआ। यानी अश्वक से जो जाति से युद्ध किया था, जैसा कि आप लोग यहाँ देखेंगे, सिकंदर ने सबसे पहले अली सांगे कुदार घाटी में निवास करने वाले अश्वक जातियों को पराजित किया, अश्वकों को बंदी बनाया। उसके बाद स्वस्थ एवं सुंदर बैलों को उनसे छीनकर मकदूनिया भेज दिया। यानी आप ध्यान रखेंगे कि अश्वक जो जातियां थी उनसे भी वह आक्रमण किया, यानी युद्ध किया। कौन? सिकंदर। सिकंदर युद्ध करने के बाद उन जातियों के यानी अश्वक जातियों को पराजित करके उनके पास जो सुंदर स्वस्थ बैले थी और जो संपत्ति थी उसे छीनकर वह मकदूनिया अपने राज्य को भेज दिया। कौन? सिकंदर। यानी जब निशा पर आक्रमण किया तो क्या हुआ, आप देख ध्यान से पढ़ेंगे, निशा राज्य पर अभिजात वर्ग का अधिकार था, यानी सभी लोगों का वहाँ अधिकार था। कहाँ? निशा।
यहाँ का जो शासक था अक्रूफिस था। कौन सा? अक्रूफिस था। वह छोटे से जो वह छोटे से संघर्ष में पराजित हो गया। उसे सिकंदर के अधीन स्वीकार कर लिया। उसने सिकंदर को लगभग 300 घोड़े भेंट दिए। यानी ध्यान रखेंगे, जो निशा पर जब आक्रमण किया तो निशा राज्य का जो अभिजात वर्ग का अधिकार था, तो वहाँ का जो शासक था अक्रूफिस, वह छोटे-छोटे जो संघर्ष हुआ करते थे उन्हीं संघर्षों में वह पराजित हो गया। लेकिन जब महान शासक सिकंदर से उसका सामना हुआ तो उन्होंने वो क्या किया, अक्रोफिस, जो अक्रूफिस राजा था, शासक था, वह सिकंदर के अधीन जो है अपना पराजय स्वीकार करके सिकंदर को 300 घोड़े भेंट के भेंट स्वरूप में दे दिया। फिर मत्सक से आक्रमण किया। मत्सक गोरी नदी के पूर्व में स्थित था या पश्चिम दक्षिण के पूरब की दिशाओं में चट्टानों पर्वतों के मालाओं में असुरक्षित था। यानी इस पे भी जो करके सिकंदर जो है मत्सक पे जो है विजय प्राप्त कर लेता है। और मत्सक पे विजय प्राप्त करने के बाद जो मत्सक से चीज़ें प्राप्त होती है वह मकदूनिया भेजा भेज दिया जाता है। ठीक है, अगला हम लोग देखेंगे आम्भी। आम्भी यह तक्षशिला का जो है शासक था आम्भी। आम्भी ने सिकंदर पर युद्ध के स्थान पर अधीनता स्वीकार कर ली थी, ये ध्यान रखेंगे। यानी युद्ध के स्थान पर वह अधीनता यानी उसके अधीन रहना, आम्भी जो है तक्षशिला का जो शासक था सिकंदर के अधीन रहना वह स्वीकार कर लिया था। यानी वहाँ भी तक्षशिला यानी आम्भी से भी सिकंदर विजयी हो गया था, यानी विजय को प्राप्त कर लिया था। अभिसार से युद्ध होने के बाद अभिसार जो है झेलम और चिनाब नदियों के बीच है, तो ध्यान रखेंगे। अभिसार और अन्य छोटे राज्यों ने सिकंदर सौर के आगे हथियार डाल दिए और उसके अधीनता स्वीकार कर ली। यानी उसी प्रकार से पोरस को हम देखते हैं, ग्लोनिकाई को देखते हैं, कठोर से कठोर से युद्ध को देखते हैं। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे अब सिकंदर की सेना में विद्रोह। यानी सिकंदर सौभूति पर विजय प्राप्त करने के बाद जैसे ही ब्यास नदी के तट पर पहुंचा तभी उसकी सेना ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। सिकंदर ने सेना को समझाने का बहुत प्रयत्न किया, परंतु जब सेना नहीं मानी तब सिकंदर ने स्वदेश लौटने का निश्चय कर लिया। यानी ध्यान रखेंगे कि सिकंदर जो था वह आठ जगहों पर उसके पहले जो है आठ राज्यों यानी आठ शासकों से वह युद्ध कर चुका था। उसकी सेना उसका साथ दे रही थी। सभी जो शासक थे वह सिकंदर के अधीन, इतने बड़े महान शासक के अधीन हो जा रहे थे। उनसे युद्ध करना नहीं जो है युद्ध नहीं करना यानी उनके अधीन होकर अपने को खुद पराजित स्वीकार कर लेते थे। लेकिन जब सिकंदर आगे ब्यास नदी के तट पर पहुंचता है अगले राज्य के शासक को पराजित करने के लिए, तभी जो सिकंदर की सेना थी वह सिकंदर से पस्त हो चुकी थी। उसके बाद उसने इस युद्ध यानी आगे बढ़ने से इनकार कर दिया कि अब हम युद्ध नहीं करेंगे। सिकंदर ने बहुत अपनी सेना को समझाने का प्रयत्न किया, लेकिन सिकंदर की सेना नहीं मानी। तब जाके सिकंदर स्वदेश यानी अपने राज्य को लौटने का निश्चय कर लिया, यानी इसे ध्यान रखेंगे।
एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, एग्जाम में पूछा भी जाता है और जानकारी के लिए है कि सिकंदर की सेना में विद्रोह कैसे हुआ और क्यों सिकंदर की सोना सेना जो है आगे बढ़ने ब्यास नदी को डाकने लांघने पर इनकार कर दिया। सिकंदर को स्वदेश वापसी एवं मृत्यु, ध्यान रखेंगे कि 325 ईस्वी में सिकंदर ने अपने देश की ओर प्रस्थान किया। सिकंदर ने अपनी दो सेनाओं मतलब सेना को दो भागों में विभाजित किया। सेना का एक भाग नियारकस की अध्यक्षता में जल मार्ग तथा दूसरा भाग जो है सिकंदर की नेतृत्व में थल मार्ग वापस हुआ। यानी ध्यान रखेंगे जब सिकंदर अपने स्वदेश लौटने यानी अपने राज्य को लौटने का निश्चय कर लिया, दृढ़ संकल्प कर लिया, अपने सेना को बहुत मन जो है कि उन्होंने उसने जो है समझाने का प्रयास किया, लेकिन सेना नहीं मानी, तो सेना को दो भागों में विभाजित किया, एक जल मार्ग से एक थल मार्ग से वापस जो है भेजने का नेतृत्व किया। मार्ग में सिकंदर के तीव्र जो है तेज ज्वर यानी तेज बुखार आया, परंतु वह मदिरा का सेवन करता रहा, निरंतर चलता रहा, जिसके परिणाम स्वरूप बत्तीस वर्ष की आयु में स्वदेश पहुंचने से पूर्व जो है सिकंदर की मृत्यु हो गई। ये ध्यान रखेंगे कि सिकंदर जब अपने स्वदेश लौटने का आ, संकल्प कर लिया, निश्चय कर लिया, तब वह अपने जो है आ, सेना को दो भागों में विभाजित करता है। एक तरफ सेना जो है जल मार्ग से जाती है और दूसरी जो है थल मार्ग से। जब सिकंदर भी उस समय अपने स्वदेश लौट लौट रहा था, तभी रास्ते में उसे तेज तीव्र ज्वर आता है और वह जो है मदिरा का सेवन करता है, लेकिन वह रास्ते में उस सिकंदर ठीक नहीं हो पाता है। वहीं रास्ते में यानी स्वदेश पहुंचने से पहले ही रास्ते में उसकी मृत्यु हो जाता है। आगे हम पढ़ेंगे कि सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव जो है क्या क्या है, राजनीतिक प्रभाव, आर्थिक प्रभाव और सांस्कृतिक प्रभाव को पढ़कर हम महाजनपद को खत्म करेंगे। यानी देखेंगे पहले राजनीतिक प्रभाव क्या था सिकंदर के आक्रमण का, यानी क्यों सिकंदर आक्रमण करके जो है विजय को प्राप्त करना चाहता था, क्यों सिकंदर सपना देखता था कि विश्व में जो है विश्व का अधिकार मतलब शासक बने, विश्व में शासन करे, क्यों? तो ये इसे हम लोग जानेंगे। सिकंदर के आक्रमण का रा, राजनीतिक जो प्रभाव निम्नलिखित था, यानी यहाँ देखेंगे आपसी फूट का प्रदर्शन, इतिहास के तिथि का निर्धारण, राजनीतिक एकता का अभाव, यूनानी राज्यों का स्थापना और दोषपूर्ण युद्ध का ज्ञान। यानी सिकंदर के आक्रमण से भारतीय राजाओं की आपसी फूट प्रदर्शित हुई। यहाँ के राजाओं ने एकजुट होकर सिकंदर की शक्ति का सामना नहीं किया, परिणामतः सभी राजा परास्त हो गए। यानी ध्यान रखेंगे सक, जो सिकंदर था उसके आक्रमण से जो भारतीय राजाओं, राजा थे अलग-अलग राज्यों के, उसमें आपस में वो फूट हो गया, यानी आपस में संघर्ष होने लगा। यहाँ के जो राजा थे वह एकजुट यानी एक होकर सिकंदर से सामना नहीं करते थे, यानी एकजुट होकर सिकंदर की शक्ति का सामना नहीं किए, जिस कारण सभी राजा सिकंदर के सामने परास्त हो गए, अधीन हो गए। ठीक है, आगे हम लोग पढ़ेंगे सिकंदर की आक्रमण से तिथिवार इतिहास को प्रस्तुत करने की सहायता प्राप्त हुई। यानी जो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य से हम लोग देख रहे हैं कि सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव, राजनीतिक प्रभाव क्या पड़ा, जो सिकंदर के आक्रमण का जो प्रभाव था राजनीतिक पर, तो यह है कि जो सिकंदर का आक्रमण था वह तिथिवार इतिहास को प्रस्तुत करने के लिए सहायता ली। ठीक है, आगे हम लोग देख लेते हैं तत्कालीन भारतीय, वो जो तत्कालीन उत्तरी भारतीय में अनेक छोटे-छोटे राज्यों का विलय पोरस और आम्भी राज्यों में हो गया, जिसमें अब अपेक्षाकृत विस्तृत एवं राजनीतिक दृष्टि से एकजुट होने लगे। यानी ध्यान रखेंगे, जब सिकंदर का आक्रमण हुआ, किस जब आक्रमण हुआ तो उसके बाद जो तत्कालीन उत्तरी भारत के छोटे-छोटे राज्य थे वह आपस में विलय हो गए, यानी आपस में विलय कर लिए, यानी आपस में मिल गए, जिससे पोरस और आम्भी राज्यों में मिल गए, ये दो राज्यों में मिल गए, जिससे जो है वह राजनीतिक दृष्टि से एकजुट होने लगे। सिकंदर के आक्रमण के बाद यानी परिणाम स्वरूप पंजाब, जो पश्चिम का पंजाब है, सिंध है आदि सीमावर्ती प्रांतों में यूनानी राज्यों की स्थापना हुई, इसे भी आप ध्यान रखें। इनका आर्थिक प्रभाव क्या है, सिकंदर के आक्रमण का आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा उसे जान लेते हैं। यानी सिकंदर के आर्थिक प्रभाव ये पड़ा कि नए मार्गों का ज्ञान हुआ, व्यापार को प्रोत्साहन हुआ, मुद्रा का प्रभाव हुआ। काफ़ी महत्वपूर्ण है ये पॉइंट, आप ध्यान रखेंगे तो चीज़ों को आसानी से लिख सकते हैं। यानी जब सिकंदर के नए राज मार्गों का ज्ञान इसलिए हुआ आक्रमण के बाद, जब उसकी सेना आगे जाने से इनकार कर दी तो दो भागों में विभाजित किया, जल और थल मार्ग से। और जब सिकंदर युद्ध करने के लिए अलग-अलग राज्यों में जाया करते थे तो अलग-अलग मार्गों का प्रयोग करते थे, जिससे पता चलता है कि नए मार्गों का ज्ञान जो है सिकंदर के युद्ध के बाद जो है आर्थिक प्रभाव में मिलता है। यानी व्यापार का भी प्रोत्साहन, प्रोत्साहन हमें आर्थिक प्रभाव में देखने को मिलता है, मुद्रा का प्रभाव भी उसे देख लेते हैं। सिकंदर के आक्रमण से अनेक व्यापारियों का मार्ग खुल गया, यानी इसीलिए जब नए नए मार्ग मार्गों का ज्ञान हुआ तो जो व्यापारी थे उन्हें नए नए मार्गों का जब ज्ञान हो गया तो उनका जो व्यापारिक मार्ग था वह खुल गया, उस, उसी के कारण व्यापार को प्रोत्साहन मिला, यानी व्यापार में इजाफा हुआ, व्यापार करने में आसानी हुई। मार्गों ने इन जलमार्ग तथा तीन स्थल मार्ग जो भारत, ईरान और आदि पश्चिमी देशों के मध्य थी। यानी व्यापारिक दृष्टि से काबुल, बलूचिस्तान में सुल्तान दर्रा और जोडोसिया से होकर जाने वाला स्थल मार्ग भविष्य में व्यापारिक दृष्टि से अत्यधिक उपयोगी सिद्ध हुई, यानी व्यापार के प्रोत्साहन दृष्टि से। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं कि आर्थिक प्रभाव और क्या पड़ा। भारत यूनान के मध्य जो है व्यापारिक संबंध घनिष्ठ हो गया, यानी किसके आक्रमण के बाद, सिकंदर के आक्रमण के बाद जो भारत और यूनान के मध्य यानी बीच जो व्यापारिक संबंध था वह ज़्यादा घनिष्ठ हो गया। यानी भारत के गरम मसाले, हाथी दांत आदि वस्तुएं का निर्यात यूनान के कन्याओं का आयात होने लगा। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखें। आगे हम लोग पढ़ेंगे भारतीय मुद्रा यानी यूनानी मुद्रा शैली से प्रभावित हुई। भारतीय दिनार मुद्रा का प्रारंभ यूनार, यूनान के द्रुम अथवा दक्ष नामक मुद्रा शैली से किया गया, इसीलिए आर्थिक प्रभाव में मुद्रा प्रभाव को भी देखने को मिलता है। आगे हम लोग पढ़ेंगे और लास्ट और अंतिम, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ दिया हुआ सांस्कृतिक प्रभाव। सांस्कृतिक प्रभाव यानी किसका सांस्कृतिक प्रभाव जो है सिकंदर के आक्रमण के बाद भारत के सांस्कृतिक पर क्या प्रभाव पड़ा उसे हम लोग जानेंगे। एग्जाम में ऐसे आ जाएगा तो चीज़ों को आप यहाँ से नोट करेंगे कि भारतीय कला पर प्रभाव पड़ा, भाषा एवं साहित्य पर प्रभाव पड़ा, ज्योतिष पर प्रभाव पड़ा, चिकित्सा पर प्रभाव पड़ा, किस प्रकार के उपचार हुए उस पर प्रभाव पड़ा। तो चीज़ों को हम जो है बाई वन देख लेते हैं, ठीक है, वन बाई वन देख लेते हैं। यूनानी शैली पर आधारित अत्यंत सुंदर और एवं आकर्षित मूर्तियों का निर्माण प्रारंभ हुआ। भारत एवं यूनान कला के सम्मिश्रण से गांधार कला शैली का विकास हुआ। भारत की की भवन निर्माण कला पर यूनानी का प्रभाव पड़ा। यानी आप ध्यान रखेंगे कि जो भारत में जो भारत जो सिकंदर का आक्रमण हुआ, आर्थिक प्रभाव हुआ, उस समय जो है सिकंदर के आक्रमण के बाद जो भारत और यूनान देश का घनिष्ठ संबंध हुआ, उसके कारण जो है भारतीय कला पर भी प्रभाव पड़ा। कैसे पड़ा? वह जो यूनानी कला थी वह जो है भारतीय कला कलाकारों पर ज़्यादा महत्व पड़ा, इसलिए वह आकर्षक मूर्तियों का भी निर्माण करने लगे, सुंदर मूर्तियां भी निर्माण करने लगे, उनकी कला शैलियों का भी प्रभाव पड़ा, यूनानी कला शैलियों का भी भारत के कला शैलियों पर पड़ा। भाषा एवं साहित्य, अब ध्यान रखेंगे भाषा पर, भाषा एवं साहित्य पर यूनानी प्रभाव पड़ा। कैसे पड़ा? अनेक यूनानी शब्द यथा पुस्तक, कलम, फलक, सुरंग आदि को संस्कृत में स्थान, भाषा में स्थान दिया गया, इसीलिए भाषा एवं साहित्य पर यूनानी का प्रभाव पड़ा।
भारतीय ज्योतिष विद्या में पहले ही बहुत उन्नति कर चुकी थी, यानी ध्यान रखेंगे जो भारतीय थे और ज्योतिष विद्या में पहले से उन्नति कर चुके थे, लेकिन यानी परंतु भी भारतीयों के राशि चक्र के विषय में बहुत कुछ सीखा। कैसे? ज्योतिष शास्त्र के सिद्धांत जो थे रोम, रोमक एवं पौलिस के लिए भारतीय ज्योतिष यूनानी, यूनानियों के ऋणी हैं, यानी कर्जदार हैं। ध्यान रखेंगे जो ज्योतिष शास्त्र के सिद्धांत है रोमक पौलिस, इनके लिए जो भारत, भारतीय ज्योतिष शास्त्र हैं वह यूनानी ज्योतिष शास्त्रों के ऋणी हैं, क्योंकि उन्हीं से इन चीज़ों को उन्होंने सीखा, जाना। आगे हम देखेंगे कि भारतीय औषधि विज्ञान एवं चिकित्सा पद्धति तथा यूनानी औषधि विज्ञान एवं चिकित्सा पद्धति में बहुत कुछ समानता मिलती है। काफ़ी महत्वपूर्ण है। यह निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि भारत एवं यूनान ने चिकित्सा के क्षेत्र में भी एक दूसरे को प्रभावित किया, यानी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप यहाँ ध्यान से चीज़ों को पढ़ेंगे, फिर आगे जो है हम इस क्लास का अंत करेंगे, ख़त्म करेंगे। यानी यहाँ ध्यान रखेंगे कि जो चिकित्सा का प्रभाव पड़ा भारत पे, किस प्रकार पड़ा सिकंदर के आक्रमण के बाद, यानी सिकंदर के आक्रमण के बाद जब भारत और यूनान का एक घनिष्ठ मित्रता हुई, यानी ध्यान रखेंगे जब घनिष्ठ संबंध बना, उस समय देखा जाता है कि जो औषधि विज्ञान थी और चिकित्सा पद्धति थी उसमें समानता कैसे मिली। यानी जब भारत और चिकित्सा एक दूसरे का प्रभावित हुआ, यानी जो चीज़ें भारत में नहीं थी वह यूनान से प्रभावित हुआ, जो यूनान में नहीं थी वह भारत देश से चीज़ें प्रभावित हुआ, तो एक दूसरे जगह जो चिकित्सा का क्षेत्र था वह काफ़ी उन्नत हो गया, काफ़ी प्रभावित हो गया। ठीक है, आगे हम लोग एक बार देख लेते हैं कि सिकंदर कौन था। सिकंदर भारत, सिकंदर आने का जो है, भारत आने का उसका लक्ष्य का क्या था, सिकंदर ने भारत को किन किन राज्यों को पराजित किया, सिकंदर के आक्रमण राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक प्रभाव क्या थे। यह रहा आपके इस प्रकार से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ भी आप नीचे देख सकते हैं किस प्रकार से प्रश्न आता है। प्राचीन भारत के महाजनपद के विषय में आप क्या जानते हैं, प्रत्येक का संक्षिप्त में लिखिए। मगध साम्राज्य का उल्लेख करिए, सिकंदर के आक्रमण का वर्णन करिए, सिकंदर कौन था और भारत पर क्यों आक्रमण किया, जिसके बारे में हमने चीज़ों को जो है समझा और, और चीज़ों को हम लोगों ने पढ़ा भी। तो ये रहा आपका आज की इस क्लास में महाजनपद, यानी महाजनपद में हम लोग क्या पढ़े, सोलह महाजनपद को, सिकंदर के आक्रमण को पढ़े, मगध साम्राज्य को पढ़े। सिकंदर के आक्रमण के बाद राजनैतिक प्रभाव क्या था, उसके बाद हमने देखा आर्थिक प्रभाव क्या था, उसके बाद हमने पढ़ा एक और प्रभाव, जैसा कि आप लोग देखे हैं, हम लोग <clears throat> वहाँ पर भी चीज़ों को पढ़ा।
यहाँ देख लेते हैं एक बार, सांस्कृतिक प्रभाव, ठीक है। तो ये रहा आज की क्लास। तो I hope आप सभी लोगों को आज की यह क्लास समझ में आया होगा, जो सामाजिक विज्ञान यानी इतिहास में महाजनपद है। अगली क्लास में एक और टॉपिक आप लोगों का बचा हुआ है, जैन और बौद्ध साहित्य के बारे में पढ़ लेंगे, वह आप सभी लोगों का इतिहास का अंतिम क्लास होगा। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले उस नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।